कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब यह है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब यह है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब यह है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब यह है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब यह है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए, एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब यह है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें उन्नीस लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक उन्नीस लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब यह है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एस एच ओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई है और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां सड़क पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन एहतियात के तौर पर उनको भेजा गया। तो ये बड़े हादसे की खबर शिलाई से आ रही है, जहां शिलाई बसवां मार्ग पर एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से उसमें सवार दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल बताए जा रहे हैं। तस्वीरें आप अपनी स्क्रीन पर देख रहे हैं दुर्घटनाग्रस्त बोलेरो की, और इसका अपडेट अभी जो बाकी है वो आना है, क्योंकि ये भी कहा जा रहा है कि दो लोग और भी हैं जिनको ज़्यादा चोटें आई हैं, तो उनकी क्या स्थिति है क्या नहीं, ये अपडेट अभी आना है। लेकिन इस वक्त की बड़ी खबर जो है, बड़ा अपडेट जो है शिलाई से आ रहा है। बोलेरो कैंपर गिरी, दो की मौत हुई है और सत्रह लोग जो हैं वो घायल हो गए हैं। बड़ी खबर आ रही है शिलाई से, जहां एक बड़ा हादसा हुआ है। एक बोलेरो कैंपर के गिर जाने से दो लोगों की मौत हो गई और सत्रह लोग घायल हैं, जिन्हें पांवटा साहिब के लिए रेफर किया गया है। ये हादसा सुबह साढ़े नौ बजे के आसपास शिलाई बसवां पर हुआ है, जहां एक बोलेरो कैंपर जिसमें 19 लोग सवार थे, जो आंकड़ा आया उसके मुताबिक 19 लोग सवार थे और ये अपने कहीं काम पे जा रहे थे, क्योंकि बोलेरो कैंपर में इतने ज़्यादा लोगों के होने का ही मतलब ये है कि कोई प्रवासी मजदूर या दूसरे निर्माण कार्य में लगे ये लोग थे और ये अनियंत्रित होकर नीचे गहरी खाई में गिर गई, जिसके बाद चारों तरफ चीखो पुकार मच गई और दो लोगों की मौके पर मौत बताई जा रही है। पांवटा साहिब के, के लिए जो सत्रह लोग हॉस्पिटल पहुंचाए गए हैं, शिलाई के एसएचओ प्रीतम सिंह के मुताबिक घायलों को जो है पांवटा अस्पताल रेफर किया गया, जिनमें से कुछ लोगों को बहुत ही कम चोटें आई, लेकिन।